नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ मुस्कान अजमानी और हमारे द्यानी कारिक्रम समय चक्र में आप सभी का स्वागत है हमारे इस खास पेशकर्ष में आज हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है जोतिश पंडित रविशंकर जी रविशंकर जी प्राइम टीवी पर फहले तो मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करूँगी जी बहुत-बहुत धन्यवाद आपको देखे पंडिजी आज है शनिवार का दिन और सबसे पहले हम आपसे जाना चाहेंगे कि आखिर आज का पंचांग क्या है आज का पंचांग विक्रम सम्मत 2018 कार्तिक मास सुकल पक्ष की सश्टी ति दिन सनिवार देनांक 28 नवंबर 2030 नच्छत्र उत्रा साढ़ा चन्रमा मकर राशी में इस्थिर राहुकाल प्राता 9 बजे से लेकर साढ़े 10 बजे तक सोर्योदे सुबे 6 बचकर 27 मिनट सोर्यास्त साम को 5 बचकर 14 मिनट पर ठीके ठीके पंडी जी ये तो रही पंचांग की बात अब जाना चाहेंगे कि आखिर आज का राशी फल क्या रहने वाला है सबसे पहले हम आप से जाना चाहेंगे मेश विश्राब और मिथुन राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है मेश राशी वालों के लिए कार छेत्र में चिंता रहेगी कानूनी मामलों में परिशानी संभव है ब्यापार में उत्तम लाब होगा बात करें दूसी राशी ब्रिसब राशी ब्रिसब राशी वालों के लिए मानसिक तनाव बना रहेगा आर्थिक छेत्र में साउधानी बरतें साथी ब्यावसाय में लाब होगा वाहन से परिशानी हो शक्ती है तो अगर आप कहीं आत्रा कर रहे हैं तो वाहन साउधानी से चलाएं सकता हैंैं टीसिराजी मिठुन राषि मिठुन राषि वालों के लिए कारिछेत्र में ब्यंस्त रहें आपको नया याज कीसितीय लिए आशेय लिए करक राषि वालों के लिए आज का दिन कीसा बीटेक देखे चोथी रासी करक रासी करक रासी वालों के लिए राजनीतिक छेत्र में सम्मान बढ़ेगा कोट कचेहरी में विजय प्राप्त होगा साथी आपको ब्योसाय में भी विसेसलाब होने वाला है पांचुई रासी की बात करें तो शिंग रासी वालों के लिए धैरी बनाये रखें कारिछेत्र में बिलम हो शकता है मन बहुत अशांत रहेगा तो कोशिश करें कि मन को शांत रखें साथ ही नौकरी में शम्मान का योग रहेगा और आपको यात्रा से विसेश लाब होगा चटी रासी बात करें कन्या रासी कन्या रासी वालों के लिए संपत्ति के मामलों में परिशानी होगी ब्योसाय में कम लाब होगा आपको सेहत नरम रहेगी साथ ही आपको क्रोध पर नियंतरा रखना होगा अगली राशी की बात करें तुला राशी तुला राशी वालों के लिए राजिनीतिक सम्मंध अन्फूल रहेंगे साथी नौकरी में आपका वर्चस बढ़ेगा साथी नहीं कोई अगर कारियोजना करना चाह रहें तो आपके लिए अच्छा रहेगा ब्योसाय में विस्तार के भी योग बन रहे हैं ठीके पंडी जी अब बाकी जो तीन राशियां है जो अब उनके बारे में जाना चाहेंगे कि व्रिश्चिक धनू और मकर राशी वालों के दिन आज जो है वो कैसे बीतेंगे ब्रिश्चिक राशी आठवी राशी ब्रिश्चिक राशी वालों के लिए नौकरी पेशा जातक का कारी बढ़ेगा साथ ही अगर आप ब्यापार कर रहे हैं तो उसमें लाब होगा आपको सिच्छा से सम्मंदित आपके लिए आज का दिन अच्छा रहेगा साथ ही आपको व्योसाय से भी लाब हो शकता है आपकी अगली राशी धनुराशी धनुराशी वालों के लिए नौकरी में आप प्रतिष्ठा बनी रहेगी आपकी ब्योसाय में उत्तम लाब होगा, शुबकारी आपके हाथों आज होशकते हैं, साथ ही आपको सकारात्मक सोच रखना होगा आपकी अगली राशी की बात करें मकर राशी मकर राशी वालों के लिए अपने वारी पर क्रोध पर नियंत्रा रखना होगा साथ ही आपको इससे विसेश बचना होगा आपको आर्थिक इस्थिती में नुक्षान हो शकता है तो उसका विशेज ध्यान आपको रखना होगा और आगे का जो आपका आज का दिन है वो थोड़ा साउधानी से रहें अगली राशी आपकी कुम राशी कुम राशी वालों के लिए लोग प्रियता बढ़ेगी साथी नौकरी में आपको उन्नती के योग बन रहे हैं साथी आज आपको वाहन या हड्डियों से अगर आपको दिक्कत रहती है तो साउधान रहना होगा लाश्ट और अंतिम राशी मीन राशी मीन राशी वालों के लिए सकारात्मक सोच बनाए रखें नौकरी में आपका दबदबा बना रहेगा व्योसाय में आपको उस्तमलाब के योग हैं और परिवार में सांती बनी रहेगी खुसहाल रहेगा और आपका आज का दिन अच् के दोर कि और देखे पड़ी जी आज का दिन है शनीवार और शनीवार का दिन जो है वो भगवान शनीदेव को पूरी तरीके से समर्पित होता है और हर दिन हम बात करते हैं रहुकाल की तो रहुकाल से जुड़ा हुआ हूए एक सवाल मेरे पास अभी मेल के जरीया आया कि कि ये जो लगतार हम हर दिन राहुकाल बताते हैं क्या ये राहुकाल हर दिन बदलता है क्या और क्या शेत्र के मुताबिक भी राहुकाल का समय बदलता है जी ऐसा होता है और राहुकाल का जो समय होता है वो प्रतिजिन अलग-अलग होता है तो जो समय दिन वाइज भी राहुकाल का समय होता है तो जो आज का राहुकाल है वो शुबे नो बजे से लेके सुबे सारे तस बजे तक है तो इसमें अगर आपको कोई कारी शुरू करना है तो ये समय देख लें इसके बाद ही शुरू करें या इससे पहले शुरू करें तो आपके लि तक नहीं चड़ पाता है जिससे आदमी को काफी खासी दिक्कत होती है इसलिए राहुकाल से लोगों को बचना चाहिए अगर आप कोई शुव्यात्रा करना चाहते हैं तो राहुकाल का विशेज ध्यान रखें पंडी जी क्या शहर शहर राहुकाल का जो समय है वो भी बदलता है हाँ थोड़ा बहुत अंतर होता है लेकिन आसपास की अगर सहर है तो यह अंतर नहीं होता है पंडी जी आप हर दिन हमको बताते हैं कि राहुकाल का समय क्या है राहुकाल के समय में तमाम जो शुब कारें उ होता है तो राहुकाल प्रति दिन लगता है उसका एक समय होता है कि इस डेढ़ घंटे राहुकाल रहेगा उसका जो समय होगा वो डेढ़ी घंटे होगा लेकिन ताइम दिन के अनुशार चेंज होता रहता है और अस्थान के अनुशार भी थोड़ा बहुत प्रभाव पड़ता है तो इसका विसेश आपको ध्यान रखना होगा और राहुकाल जो लगता है वो प्रति दिन इसी लिए लगता है उसमें सारे कायर वर्जित होते हैं तो ने की अज चुपाय करें रहें लेकिन उस इस शणी की दृष्टि दुष्प्रभाव डालती कब है किसी इंसान पर और आगर उस पर शणी का प्रभाव है तो उस इंसान को पता कैसे चलेगा देखे आपके हर व्यक्ति आजकल कुंडली दिखाता है आपके शनी ग्रत किस भाव में बैठे हैं किस अस्थान पर बैठे हैं किस राशी में बैठे हैं और जो शनी की दिष्टी होती है सनी की दिष्टी तीन साथ दस होती है वो अपना जहां बैठते हैं इस समय कुम राशी में सुराशी के सनी है तो उनकी जो दिष्टी होगी आपकी तीसी दिष्टी उनकी मेश राशी पर होगी और जो सातुई दिष्टी होगी वो आपके छटे भाव पर होगी साथ ही उनकी जो दसम दिष्टी होती है वो आपके कैरियर प्रपड़ेगी तो इसका विसेश आपको ध्यान रखना है कि आपके कुल्ली में शनी महाराज कहां बैठे हैं सनी महाराज जहां बैठते हैं, वहां भी अशुप करते हैं, उनकी द्रिष्टिया भी कुरूर होती हैं, तो उससे बचना चाहिए, सनी की साड़े साती धाया भी समय समय पर लगता रहता है, शनी महाराज एक राशी में धाई वर्स विराजमान होते हैं, और ग्रह, कुछ ग् का समय होता है, जिसके अनुशार हो कोचर करते हैं, अब उस समय जो शनी महाराज मारगी चलने हैं, सीधी चलने हैं तो लोगों को विसेश लाब देंगे साथ ही आज मैं आपको ह्पूतर पुजा विसेश महत्रो बताया गया है जो आज 6 ती थी है जो विशेष मनाया जाता है तीन दिन यह पर वो चलता है ऐसा मानिता है कि ब्रह्मा जी की मानस पुत्री और भगवान शूरी देव की बहन शष्टी माता थी जिनका विशेष अराधना से आपके सारे मनो कामना पूरे होते हैं साथ ही भगवान रामचन जी जब लंका के राजा रामण का वद करकर अध्या आये थे और माता सीता और प्रभु सी राम ने उस समय राम राज जी की अस्थापना के लिए सश्टी मा का ब्रत किया था और सूरी देव की विशेष पूजा अर्चना की थी ऐसी मानिता है कि उसी समय से ये ब्रत की लोगों को रखने की परंपरा है और लोग रखते हैं साथ ही सश्टी के दिन कन महा भारत कन भी शूरी के बहुत ही बड़े पुजारी थे वो हमेशा तक्रीबन एक से डेल घंटा वो अपने घुटने के बराबर जल में खड़े होक शमुद्रिया नदी में खड़े होकर भगवान शूरी देव को एक से डेल घंटे का वो उनका विसेश आरातना करते थे जिस पे उनको सूरी पुत्रकन भी कहा जाता है और उनका वरदान था सूरी कवच भी था उनके कुंडल कवच था तो इससे विसेश है कि आज के दिन आप सश्टी मा का विसेश पूजा करें आपके यहां अगर नहीं होता है तो भी उनका ध्यान करें साथ ही आप सूरी भगवान को अर्ग जरूर दें तो इससे आपको भली भात लाब होगा साथ ही कल के दिन यानि रविवार के दिन उनकी समापती होती है और अपनी माताय सब्सक्राक्राल के इससिति तो आपको विशेश लाब होगा और इस लाब से आपका जीवन परिवर्तित हो जाए इसकी पूज़ा पूजा कब दिक्रिक और आज शनिवार कोई विशेश तयोग भी बन रहा है है और जो कल समापती का है तो आज भी विशेश सहींग है कल भी विशेश तयोग कर सकते हैं साथ ही अगर आपके सनी अरिष्ट हैं तो आप काले कपड़े चपल जूता मत खरीधें लोहे से संबंधित कोई काझ नः खरीदें और फिपल के ब्रिच पर जल अर्पित करके सुवा साथ प्रकर्मा करें और सामky को एक तो के सुद्ध तेल का दीपक जलाएं इससे आपको भी इसलाब के ओर पंडियμεं की आज अगर आप अपने जीवन में न्याय पे सही रास्ते पे चल रहे हैं शनी महराज कितने भी अश्रुवाब के कुंड़ी में हैं वो हमेशा आपको विसेश लाब देंगे और सही रास्ता दिखाएंगे सही मार्ग दिखाएंगे अगर आप गलत कारियों में लीन हैं साथ ही आप दुआचाई हैं लोगों के साथ प्रतारित भावना के साथ आप जूट कपट रखते हैं तो भगवान सनी आपके कुंड़ी में कितने भी अच्छे हो वो आपको अशुप प्रभाव ही देंगे इसल की रास्ते पर चलेंगे तो शनी महाराज आपको विशेष फल देंगे और शनी महाराज अगर आप पे उनकी किरपा हो गई तो आप फिर रंग से राजा भी बन सकते हैं और अगर उनकी कुरूर दिश्टी पढ़ गई आप उनके विपरीच चल रहे हैं आप जूट बोलना है कपट कर रहे हैं चल कर रहे हैं तो आप से आपको राजा से रंग भी बना सकते हैं यह उनमें इतनी छमताएं होती हैं तो आप अगर शनी का विशेष स्रद्धा पूर्बा का अपने स्रद्धा अनुसार उनकी भक्ति करिए और साथ हनुमान जी की विशेष किरपा नहीं पड़ेगा और विसेष आपको लाब हो जानी और आपने खाला कि जो न्याय की देवता है शनी वो कर्मों के हिसाब से फल देते हैं और उनका दुश्प्रभाव जो है वो भी कर्मों के हिसाब से पड़ता है लेकिन अगर किसी व्यक्ति पर लगातार शनी भगवान क वो उपाय कर रहा है अब उस व्यक्ति को समझ कैसे आएगा कि आप शनी की दृष्टी उस पर अच्छी हो चुकी है किस तरीके से परिवर्तन होगा देखे आप आजकल इतना सोसल मीडिया का जबाना है कोई ना कोई जूत साचार या चार सारे ग्रुहों के बारे में आपक जाएगी कि accuse नी माराज सबाटर रहेंगे इस रासी में तो अभी उनका कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है इस लिए सनी महाराज दहाई में परिवर्तन करते हैं आप और सारे जो है वह कम समय में परिवर्चित करते हैं तो शनी का विशय सुमात होता है और अगर आप सही रास्ते पर चलें तो भगवान सनी आपको सही मार्ग दिखाएंगे और उचाईयों तक ले जाएंगे भगवान शनी किस राशी के लिए सबसे जादा अकसर देखा गया है क्या नुकूल सावित होते हैं भगवान शनी देपको कौन सी राशी जादा भाती है देखे उनको तो जैसे आप देख सकते हैं अपन के हैं तो आपको विशेष साउधानी बरतना चाहिए और शनी की हमेशा किरपा लेनी चाहिए क्योंकि ब्रिश्चिक और मेश और ब्रिश्चिक रासी जो है वह चोट चपेट अगर असुप ग्रा मंगल भी है तो शनी की भई अगर आपके उपर प्रकोब पढ़ा है तो ज अगर शनी आपके कुंड़ी में नीच का याशूप का है तो आप काले वस्तरों का दान करें खास कर उस दिन न खरीदें एक दिन पहले खरीद के रख लें लोहे से सम्मंदित कोई सामान न खरीदें सरसो का तेल तो बिलकदाब मत खरीदें क्योंकि उससे शनी महाराज अर शनी की जो क्रूर दिश्टी होती है वो अच्छी नहीं होती है इसलिए आप इसकी इसका विसेज ध्यान रखें और आप शनी वार के दिन कोई नुकीली चीज मत खरी दें नहीं तो आपको शनी की अनिश्ट कारक दिश्टियों से आपको दिक्कत हो सकती है जिससे आपके जीमन में सफलता नहीं मिल पाएगी तो आप यह चीजें ध्यान रखें कि आपको शनी का विशेश उपाय करना है साथी काले चपल जूते कपड़े ऐसे चीजें सनीवार को ना ले खासकर चपल तो बिलकुल ना पहने क्योंकि उसमें शनी का वाश होता है तो काला चपल अ आस्था जगी हम किसी विस्तान पर पूजा अर्चना कर सकते हैं लेकिन चुकि आज शनीवार का दिन है तो क्या भगवान शनी के पूजा अर्चना करने के लिए को एक विशेश समय निर्धारित होता है क्या कि हमें कब उन्हें जल चढ़ाना चाहिए शनीग्र जो होते है तो आप कोशिश करें अगर उदै के पहले अगर उनकी पूजा करने तो ज्यादा विशेश रहेगा अगर किसी कारणवर्ट नहीं कर सकते हैं तो जल आपको सुभा ही चढ़ा सकते हैं साम को भी सूरियास्त के बाद भी आप जल चढ़ा के और उनका प्रक्रमा करके और वि करते हैं तो भी हमें फल मिलता है यहां तक यह भी कहा गया है कथा में कई वरन है कि नव बजे के और को देते हैं वह देत्यों को मिलता है साथ-ही आप 9 जाओ-10 वजे के बाद अगर कोई पूझा करते मैं तो रभू को नहीं मिलता यह तो आप जिसकि करिए ब्रैम्म मूहुर्त परिक्रम में हमारे साथ जुने के लिए तो ये थे हमारे साथ जोतश पंडित रविशंकर जी जिन्नोंने बताए कि आज क्या कहती है ग्रहों की चाल और साथ ही बताया हर एक समस्याओं को समधान कल फिर आपसे मुलकात होगी तमाम आपके सवालों के साथ ही हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर ग्रहों की चाल क्या कुछ कहती है खबरों का सिल्सला यूही जारी रहेगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहेगे प्राइम टीवी नमस्कार